दोस्तों, ये है होंडा की तरफ से आने वाली Honda Shine 100cc segment की गाड़ी है ये। आज इस वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, इसकी प्राइस, माइलेज, इंजन स्पेसिफिकेशन और फीचर्स, और इस गाड़ी पे क्या ऑफर चल रहा है प्रेजेंट टाइम पे, आपको हर एक चीज़ के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कुछ ऐसा दिया गया इस गाड़ी का फ्रंट लुक, आप देख सकते हैं। फ्रंट में होंडा का लोगो मिल जाता है और भाई ग्लॉसी ब्लैक फिनिश के साथ में इसका वाइजर दिया गया है। 10 वाट हाइलोजन बल्ब के साथ इस गाड़ी का इंडिकेटर दिया गया है येलो कवर के साथ में। ग्राफिक्स मिल जाती है इसके वाइजर पे येलो कलर की, जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। इसमें फ्रंट में 35 वाट का हाइलोजन बल्ब के साथ इसका हेडलैम्प दिया गया है। फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है और भाई 130 एम एम की इस गाड़ी में ड्रम ब्रेक दी गई है। इस गाड़ी में कोई भी डिस्क ब्रेक का ऑप्शन नहीं दिया गया है, जो कि जस्टिफाई भी नहीं करता इस प्राइस पे। और बात करें टायर की, तो भाई इसमें ट्यूब वाला टायर दिया गया है, कंपनी की तरफ से एम आर एफ का टायर मिल जाता है। बात करें टायर सेक्शन की, तो two point seventy five R seventeen section का इस गाड़ी में टायर दिया गया है। ट्यूब वाला टायर मिल जाता है इस गाड़ी में, लेकिन भाई एलॉय व्हील मिल जाता है इस गाड़ी में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप देख सकते हैं, रिफ्लेक्टर चेक कर सकते हैं इस गाड़ी का। और मडगार्ड काफ़ी अच्छे क्वालिटी का दिया गया है, आप देख सकते हैं। मैट फिनिश के साथ में इसका मडगार्ड दिया गया है। एलॉय व्हील की क्वालिटी इस गाड़ी की काफ़ी अच्छी है। आप टायर चेक कर सकते हैं इस गाड़ी का। कुछ ऐसी दिखती है भाई गाड़ी साइड से। इस गाड़ी पे येलो ग्राफिक्स दी गई है ये वाले मॉडल में। इसमें एक और मतलब कलर आता है, रेड रेड और एक शायद ब्लू कलर मिल जाता है इस गाड़ी में। टैंक कवर आप देख सकते हैं इस गाड़ी का, स्टील फिनिश के साथ में दिया गया है इसका टैंक कवर। लेग गार्ड इस गाड़ी का काफ़ी बाहर निकला हुआ, जिसकी वजह से आपकी मतलब पैर की सेफ्टी बढ़ जाती है। इंजन कुछ इस तरीके का दिया गया इस गाड़ी में। इंजन पे होंडा का लोगो मिल जाता है। और भाई इस गाड़ी में 1 लीटर ऑयल डलता है, सिंगल प्लग के साथ में आती है गाड़ी। इसका कैटलिटिक कन्वर्टर चेक कर सकते हैं। बात करें एग्जॉस्ट टेल पाइप की, तो काफ़ी पतली दी गई है इस गाड़ी की एग्जॉस्ट टेल पाइप, आप देख सकते हैं। लेकिन भाई इसका जो कवर है एग्जॉस्ट टेल पाइप का, वो काफ़ी अच्छे फिनिशिंग के साथ में दिया गया है, आप देख सकते हैं। इस गाड़ी का होंडा का लोगो मिल जाता है टैंक पे, और यहाँ पे साइन लिखा हुआ मिल जाता है येलो कलर और वाइट कलर के साथ में। ई एस पी की ब्रांडिंग मिल जाती है। ये इस गाड़ी का रियर फुटरेस्ट। फ्रंट में मतलब फ्रंट वाला फुटरेस्ट आप इसका फोल्ड नहीं कर सकते हैं। कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का एग्जॉस्ट टेल पाइप। और भाई बात करें सस्पेंशन की, तो ये इस गाड़ी का सस्पेंशन आप एडजस्ट नहीं कर सकते अपने हिसाब से। मतलब और सब गाड़ियों में 5 वे एडजस्टेबल सस्पेंशन दिया जाता है रियर में, लेकिन इस गाड़ी का सस्पेंशन आप अपने हिसाब से एडजस्ट नहीं कर सकते। रियर में 110 एम एम का ड्रम ब्रेक दिया गया है। और बात करें रियर टायर सेक्शन की, तो three point zero zero R seventeen section का रियर में टायर दिया गया है।
सीट काउल आप देख सकते हैं, सीट काउल पे भी ग्राफिक्स मिल जाती है। और भाई grab handle, single grab handle दी गई है इस गाड़ी में, सिल्वर फिनिश के साथ में, सिल्वर मतलब कलर मिल जाता है इसके ग्रैब हैंडल पे। इंडिकेटर आप रियर का चेक कर सकते हैं, दस वाट हाइलोजन बल्ब के साथ इंडिकेटर मिल जाता है। और भाई दस वाट हाइलोजन बल्ब के साथ इस गाड़ी की टेल लाइट दी गई है, होंडा का लोगो मिल जाता है इसके सीट काउल पे। कुछ ऐसी दिखती है गाड़ी साइड से। आपको ये गाड़ी कैसी लगती है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आप कब लेने वाले हैं ये भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। बात करें इंजन स्पेसिफिकेशन की, इसमें 98.9 सीसी का single cylinder four stroke two valve SI engine दिया गया है, जो कि फोर स्पीड गियर बॉक्स के साथ में आता है। बात करें पावर की तो 7.3 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है पचहत्तर सौ आरपीएम पे और एट एन एम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है 5000 आरपीएम पे। फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम के साथ में आती है गाड़ी। और भाई इस गाड़ी में सिंगल हॉर्न दिया गया है कंपनी की तरफ से। यहाँ पे साइन का लोगो मिल जाता है। रियर फुटरेस्ट आप चेक कर सकते हैं, साड़ी गार्ड मिल जाता है इस गाड़ी में और लेडीज़ का भी फुटरेस्ट दिया गया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और भाई इस गाड़ी की जो ये चैन कवर है वो फैब्रिक में मतलब प्लास्टिक मटेरियल के साथ में आती है, जिसकी वजह से मतलब वो जो पुरानी होने पर खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है वो नहीं आएगी इस गाड़ी में। इसका हैंडल बार आप चेक चेक कर सकते हैं इस गाड़ी का। मिरर यहाँ पे प्लेस किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है इस गाड़ी का मिरर। और भाई इसमें कोई भी ट्रिप मीटर नहीं दिया गया इसके मीटर कंसोल पे। आप देख सकते हैं ऑडोमीटर मिल जाता है, स्पीडोमीटर और यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर मिल जाता है, न्यूट्रल की लाइट, इंजन एफआई लाइट मिल जाती है, हाई लो बीम की लाइट मिल जाती है, नहीं हाई बीम की लाइट मिल जाती है इस गाड़ी में। यहाँ पे हाई लो बीम स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर स्विच और यहाँ पे हॉर्न स्विच प्लेस किया गया है। इस गाड़ी में कोई भी पासिंग स्विच नहीं दी गई है कंपनी की तरफ से। क्लच इस गाड़ी का काफ़ी लाइट है। यहाँ पे सेल्फ बटन मिल जाता है। इस गाड़ी में सेल्फ स्टार्ट और किक स्टार्ट का दोनों ऑप्शन मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। हैंडल आप इस गाड़ी का चेक कर सकते हैं, सिंगल हैंडल इस गाड़ी में दी गई है। फ्रंट लुक इस गाड़ी का कुछ इस तरीके का है। आप कब ये गाड़ी लेने वाले हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपको कैसी लगती है ये भी आप बता सकते हैं। और कुछ भाई यहाँ पे साइन के बारे में लिखा गया, आप पढ़ भी सकते हैं इसको। मतलब लोगों के द्वारा जो फीडबैक मिलता है वो यहाँ पे लिखा गया है। इस गाड़ी से ये भाई साहब सत्तर का माइलेज निकाल चुके हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और भाई सौ सीसी की गाड़ी है तो सत्तर पचहत्तर का माइलेज तो आपको आराम से दे ही देगी। इस गाड़ी के साथ आपको एक स्क्रैच कूपन दिया जाएगा, जिसमें आप पा सकते हैं वन ईयर का इंश्योरेंस फ्री या फिर कूलर या फिर साइकिल, सूटकेस, मतलब चारों सामान में से एक चीज़ आपको मुफ्त में मिल जाएगा। बात करें प्राइस की तो इस गाड़ी की ऑन ऑन रोड प्राइस है सिक्सटी नाइन थाउजेंड, उनहत्तर हज़ार रुपये और एक शोरूम बासठ हज़ार नौ सौ रुपये कॉस्ट करती है अयोध्या में। सरदार होंडा आप देख सकते हैं, जो कि सिविल लाइन में सिचुएटेड है। बात करें डाउन पेमेंट की तो इस गाड़ी को आप मतलब उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये देकर अपने घर ले जा सकते हैं। अब बात करते हैं इस गाड़ी के डायमेंशंस के बारे में। सिक्स ईयर की इस गाड़ी में वारंटी मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बात करें डायमेंशंस की तो उन्नीस सौ पचपन एम एम की लेंथ मिल जाती है इस गाड़ी में। विड्थ है सात सौ चौवन एम एम की और भाई इस गाड़ी की टोटल हाइट है एक हज़ार पचास एम एम की। बात करें सीट हाइट के तो सात सौ छियासी एम एम की इस गाड़ी में सीट हाइट दी गई है। ग्राउंड क्लियरेंस है इस गाड़ी का एक सौ अड़सठ एम एम का। कर्व वेट है इस गाड़ी का निन्यानवे किलोग्राम का, नाइन्टी नाइन किलोग्राम का। नाइन्टी नाइन सीसी सेगमेंट की गाड़ी मतलब इंजन है इस गाड़ी में नाइन्टी नाइन सीसी का और इस गाड़ी का कर्व वेट भी नाइन्टी नाइन किलोग्राम ही है। ये है इस गाड़ी का ग्रीन कलर। इसके साथ में आपको फ्री में साइकिल दी जाएगी बच्चों वाली। आप देख सकते हैं ये है इस गाड़ी का मतलब जो सूटकेस में बता रहा था ना, वो सूटकेस रखा हुआ है यहाँ पे। ये है इस गाड़ी का रेड कलर, आप देख सकते हैं रेड कलर में गाड़ी काफ़ी अच्छी दिख रही है। तो कैसी लगी भाई आपको वीडियो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।